तेजस्वी जब कहते नजर आए कि झुकाने का प्रयास हमको कितना भी किया जाएगा, पर मैं झुकूंगा नहीं, मैं जेल जाने से डरूंगा नहीं, मैं जेल जा सकता हूं पर किसी के सामने घुटना टेक करके माफी नहीं मांगूंगा, तो बिहार के लोगों को यह विश्वास हो गया कि तेजस्वी सचमुच दोषी ही नहीं है। तेजस्वी ने कुछ, कुछ ऐसा किया ही नहीं है जिसके आधार पर सीबीआई और ईडी उसकी गिरफ्तारी कर सके। पर लालू प्रसाद यादव के सामने एक और भी नया मुसीबत का पहाड़ इस वक्त दिखाई देने लगा है। लेकिन बिहार के लोगों का ऐसा मानना है कि भारतीय जनता पार्टी अगर लालू प्रसाद यादव को जेल के सलाखों के पीछे नहीं डालेगी तो फिर वह लोकसभा से लेकर के देश के अन्य राज्यसभा के चुनाव में भी जीत हासिल नहीं कर पाएगी, जिसके आधार पर आज फिर से तैयारी शुरू है लालू प्रसाद यादव को जेल भेजने की। आखिर क्या है नई जानकारी और कैसे कोर्ट के अंदर लालू प्रसाद यादव जा रहे हैं, इस जानकारी को जानने से पहले नमस्कार, मेरा नाम दीपक है, देखना शुरू कर चुके हैं आईटीटी न्यूज। आज की बड़ी खबरों की शुरुआत मुख्य और बड़ी जानकारी के साथ करते हैं। लालू प्रसाद यादव जब बेल पर बाहर आए थे, वह बेल लेने का तरीका मेडिकल आधार बताया गया, जिसमें उन्होंने बताया कि वह स्वास्थ्य कारणों की वजह से जेल के सलाखों के पीछे नहीं रह सकते। लेकिन आपको याद होगा जब बिहार में विधानसभा का चुनाव था और लालू प्रसाद यादव चाह करके भी कुछ नहीं बोल पा रहे थे क्योंकि जेल के सलाखों के पीछे झारखंड के उस जेल में थे। चारा घोटाले मामले में उन पर सजा सुनाई गई थी और चारा घोटाले मामले में वह जेल में थे। लेकिन आज भी एक ऐसा समय है जब लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर हैं और सीबीआई ने कहा है कि जब अगर आप जेल से बाहर हैं स्वास्थ्य कारणों से, तो स्वास्थ्य ठीक नहीं है तो मटन कैसे खा रहे हैं, कैसे आप जाकर के तमाम राजनीतिक दलों के साथ शिरकत कर रहे हैं, और अगर आप सब कुछ ठीक है तो सब कुछ नियम कानून के अनुसार ही चलेगा। देश का संविधान है ना, अगर देश के संविधान के बारे में आप आलोचनाएं और बातें करते हैं तो देश के संविधान के अनुसार ही चलिए और जेल के सलाखों के पीछे आपको जाना पड़ेगा। पर बिहार के लोगों का सजेशन बिल्कुल अलग है। बिहार के लालू प्रसाद यादव के समर्थकों ने कहा कि नहीं, सिर्फ और सिर्फ लालू प्रसाद यादव की फंसाने की नीयत से यह सब कुछ किया जा रहा है। खैर, आपको क्या लगता है, अपनी राय भी कमेंट में लिख ही दीजिएगा। आपके विचार के साथ तमाम चीजों को जानने की हम प्रयास करते रहेंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाजत। जय हिंद।